हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है दोस्तों। तो आज हम चर्चा करने वाले हैं श्वसन और प्रकाश संश्लेषण में अंतर। दोस्तों आप लोगों को पता होगा क्लास टेंथ का एक चैप्टर है दोस्तों, टॉपिक्स है चैप्टर सिक्स का एक क्वेश्चन दोस्तों काफी महत्वपूर्ण है। क्लास टेंथ में यदि आप इसे अच्छे से तैयार कर लें, यदि इलेवंथ क्लास में दोस्तों तो भी काफी महत्वपूर्ण है और दोस्तों ट्वेल्थ क्लास के भी दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण है, तो इसे आप अच्छे से तैयार कर लें। तो चलिए देखते हैं श्वसन और प्रकाश संश्लेषण। तो दोस्तों वैसे भी पता होना चाहिए जो श्वसन है, श्वसन दोस्तों जीवों में होता है, प्रकाश संश्लेषण तो पौधे में होता है। ये तो पहला अंतर है, समझ रहे हैं ना बात को। जो श्वसन की क्रिया होती है जीवों में होती है और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया दोस्तों वो किसमें होती है, पौधों में होती है। तो पहला अंतर तो आप दोस्तों जैसा मैंने बताया वैसे आप याद कर सकते हैं कि श्वसन की क्रिया पौधों में होती है, सॉरी श्वसन की क्रिया जीवों में होती है और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया दोस्तों किसमें होती है, तो पौधे में होती है। ठीक है, श्वसन की क्रिया जीवों में और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया किसमें होती है, तो पौधों में होती है। पहला डिफरेंस तो बहुत ईजी दोस्तों। अब दोस्तों श्वसन, जैसे हमारे ही अंदर हम एक मनुष्य हैं और मनुष्य एक जीव है, और दोस्तों इसमें जो श्वसन की क्रिया होती है इसमें ऑक्सीजन दोस्तों ली जाती है और कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण होता है। कहने का मतलब दोस्तों ये जो ऑक्सीजन है तो कार्बन डाइऑक्साइड में कैसे कन्वर्ट होता है, तो ये दोस्तों किसके साथ क्रिया करता है, तो ये क्रिया करता है ग्लूकोज के साथ और ग्लूकोज को तोड़ता है। ग्लूकोज को तोड़ने के बाद दोस्तों जल और CO2 का निर्माण करता है। इसको बताएंगे लास्ट में अंतर के, चिंता ना करें, वीडियो को अंत तक देखते रहें, आपको काफी समझ में आने वाला है। अब प्रकाश संश्लेषण में दोस्तों क्या होता है, प्रकाश संश्लेषण में इसमें दोस्तों क्या होता है कि उल्टा होती है अभिक्रिया, श्वसन की उल्टा होती है। प्रकाश संश्लेषण में कार्बन डाइऑक्साइड ली जाती है और दोस्तों इससे कार्बनिक यौगिक का निर्माण होता है, जैसे ग्लूकोज का निर्माण होता है। समझ रहे बात को, मैं जो कह रहा हूं दोस्तों आप अच्छे से समझिए, काफी महत्वपूर्ण है क्वेश्चन, पेपर में आता ही आता है। ठीक है, ये दोस्तों कई बार पूछा गया है और पूछा भी जा सकता है, न केवल टेंथ क्लास में बल्कि इलेवेंथ क्लास में भी क्वेश्चन आता है, इसलिए आप अच्छे से तैयार कर लें। तो प्रकाश संश्लेषण जो होता है दोस्तों इसमें क्या होता है, जैसे पौधे पानी लिए और पानी के साथ साथ कार्बन डाइऑक्साइड, और दोस्तों ये जब आपस में मिलते हैं तो जटिल कार्बनिक यौगिक का निर्माण करते हैं। समझ रहे बात को कि श्वसन में जटिल कार्बनिक यौगिक टूटता है लेकिन प्रकाश संश्लेषण में जटिल कार्बनिक यौगिक बनता है। ठीक है ना, समझ गए बात को। अभिक्रिया समझाऊंगा लास्ट में, चिंता करने की आवश्यकता नहीं, अभी समझ समझिए। इस अभिक्रिया में जटिल कार्बनिक यौगिक के ऑक्सीकरण के फलस्वरूप जल एवं CO2 का निर्माण होता है, जबकि प्रकाश संश्लेषण में क्या होता है दोस्तों, इस अभिक्रिया में प्रकाश की उपस्थिति में क्लोरोफिल की सहायता से जल एवं CO2 में जटिल कार्बनिक यौगिक का संश्लेषण होता है। मतलब जल और कार्बन डाइऑक्साइड है, ये आपस में मिलकर के जटिल कार्बनिक यौगिक का निर्माण करते हैं। ठीक है दोस्तों, क्लियर। अब दूसरा अंतर यह अपचय अभिक्रिया है। अब अपचय का मतलब क्या होता है दोस्तों? अपचय का मतलब होता है टूटना और उपचय का मतलब होता है बनना। मतलब दोस्तों एक अपचय अभिक्रिया है, मतलब इसमें जो जटिल कार्बनिक यौगिक टूटते हैं इसलिए इसे बोले अपचय, और इसमें जटिल कार्बनिक यौगिक बनते हैं इसलिए बोले उपचय। और जब अपचय और उपचय मिलते हैं दोस्तों तो उपापचयी क्रिया कहलाती है। मतलब जहाँ जटिल कार्बनिक यौगिक बने भी और जटिल कार्बनिक यौगिक टूटे भी, जहाँ दोनों की क्रियाएँ हों तब उसे बोलेंगे दोस्तों उपापचयी, ठीक है, या उपापचय बोलते हैं। तीसरा दोस्तों, इस अभिक्रिया में भोजन से ऊर्जा निर्मुक्त होती है, मतलब उत्पन्न होती है। जैसे व्यक्ति होता है दोस्तों, श्वसन की क्रिया लेता है, श्वसन में क्या होता है, ग्लूकोज जब टूटता है तो इससे एनर्जी मुक्त होती है। लेकिन दोस्तों इस अभिक्रिया में ऊर्जा भोजन के रूप में संग्रहित होती है। कहने का मतलब जब पौधे प्रकाश संश्लेषण करते हैं तो दोस्तों ये क्या होता है कि ग्लूकोज का निर्माण होता है, कार्बनिक यौगिक का, और वो ग्लूकोज दोस्तों भोजन के रूप में संग्रहित हो जाता है। ठीक है, अगला दोस्तों, यह अभिक्रिया अंधकार एवं प्रकाश दोनों में संपन्न होती है, चाहे आप अंधेरे में हो चाहे प्रकाश में हो, लेकिन श्वसन की क्रिया बराबर करेंगे क्योंकि आप एक जीव हैं। लेकिन दोस्तों पौधों में यह नहीं होता ऐसा, पौधों में सूर्य की प्रकाश की उपस्थिति में ही संपन्न होगा। मतलब प्रकाश नहीं है तो पौधों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं हो सकती। शब्द से ही दोस्तों प्रकाश संश्लेषण मतलब प्रकाश का संश्लेषण होगा, यानी प्रकाश की उपस्थिति में अभिक्रिया होगी। तो दोस्तों प्रकाश संश्लेषण की जो अभिक्रिया होती है केवल सूर्य के प्रकाश में ही संपन्न होती है। ठीक है, अगला, यह अभिक्रिया पौधों एवं जंतुओं की सभी कोशिकाओं में संपन्न होती है। ठीक है, पौधों में भी श्वसन होता है दोस्तों, लेकिन यह अभिक्रिया पौधों के हरी कोशिकाओं में ही संपन्न होती है। मतलब प्रकाश संश्लेषण पत्तियों द्वारा ही, जहाँ हरा होगा दोस्तों वहीं होगा, क्योंकि वहीं पे क्लोरोफिल पाया जाता है और क्लोरोफिल में मेन तत्व होता है दोस्तों मैग्नीशियम, है ना। तो जहाँ पर क्लोरोफिल पाया जाएगा वहीं पर प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है। ये चीज तो क्लियर हो गया दोस्तों। अब हमने बताया था आपको शुरू में कि रासायनिक समीकरण बताएँगे, तो चलिए रासायनिक समीकरण बता देते हैं आपको। तो ये श्वसन है दोस्तों, श्वसन में होता क्या है, हम लेते हैं क्या, ऑक्सीजन लेते हैं, और ऑक्सीजन दोस्तों किससे क्रिया करता है, ग्लूकोज से, C six H twelve O six.
ऑक्सीजन। तो दोस्तों बनाता क्या है, एक तो बनाएगा H2O और कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है और कुछ मात्रा में दोस्तों ऊर्जा निकाल देता है। अब इसकी बैलेंसिंग करानी तो छह कार्बन है ना, तो छह का मल्टीप्लाई कर दें। यहाँ पर हाइड्रोजन कितने, बारह, तो छह का मल्टीप्लाई यहाँ कर दें, ठीक है। ऑक्सीजन कितने हो गए, छह, छह दूनी बारह, तीन अठारह, बारह, सॉरी छह दूनी बारह, छह अठारह। तो यहाँ दोस्तों छह है तो छह यहाँ का मल्टीप्लाई कर दें। तो ये जो श्वसन की क्रिया होती है उसमें इस प्रकार ये जो जटिल कार्बनिक यौगिक है ये दोस्तों अपघटित हो जाता है, इसलिए तो दोस्तों इसको बोलते हैं अपचय की अभिक्रिया। लेकिन इसमें उल्टा होता है, कार्बन डाइऑक्साइड और H2O ये आपस में मिलती हैं। इस दोस्तों कितने कितने छह छह अणु रहती हैं और सनलाइट की उपस्थिति में होती हैं। सनलाइट की उपस्थिति में होता दोस्तों तो बनता क्या है, वही ग्लूकोज बनाएगा, C six H twelve O six का निर्माण करेगा। सॉरी दोस्तों, थोड़ा सा लाइट का प्रॉब्लम हो जाता है कभी-कभी, मैंने आपको पहले भी बता के रखा है कि मैं गांव से हूं, इसलिए थोड़ा सा कभी-कभी लाइट का प्रॉब्लम हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर CO2 है और H2O है, आपस में सनलाइट की उपस्थिति में क्रिया किए तो ग्लूकोज का निर्माण किए दोस्तों, और प्लस साथ में ऑक्सीजन देते हैं, ठीक है। यहाँ पर बैलेंसिंग कराना है आपको तो कर सकते हैं। यहाँ छह ऑक्सीजन है, यहाँ टोटल छह दूनी बारह है, तो यहाँ छह का मल्टीप्लाई कर दें। अपोजिट होगा दोस्तों, अपोजिट होगा, है ना। इस प्रकार दोस्तों आप लोगों को ये अंतर समझ में आ गया होगा, इसे आप अच्छे से याद कर लें, ठीक है दोस्तों। चलिए फिर चलते हैं, हम आपके लिए लाते रहेंगे इसी प्रकार के नए वीडियो, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त होता रहे। चलिए दोस्तों चलते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।